नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नई नियोजन नीति की घोषणा कर सरकारी विभागों में खाली पदों को जल्द भरे सरकार। Jharkhand के पूर्व मंत्री व कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने कहा है कि सरकार नियोजन नीति अविलंब तैयार करे और उसके आधार पर विभिन्न विभागों में खाली पदों के लिए नियुक्ति प्रक्रिया जल्द शुरू करे। हर राज्य की अपनी स्थानीय नीति होती है और इस दृष्टिकोण से Jharkhand की अपनी स्थानीय नीति की घोषणा करना राज्य सरकार के द्वारा उठाया गया बिल्कुल सही कदम था। उन्होंने कहा है कि स्थानीय नीति के साथ नियोजन नीति को जोड़कर देखना पूरी तरह गलत है। युवाओं, आदिवासियों एवं मूल निवासियों के साथ ही लंबे समय से Jharkhand में रह रहे युवाओं के हित में जल्द से जल्द नियोजन नीति की घोषणा कर उसे लागू किया जाना चाहिए। बता दें, बंधु तिर्की ने कहा है कि Jharkhand में फिलहाल ऐसी कोई नियोजन नीति नहीं है जो यहाँ के छात्र छात्राओं और युवाओं में विश्वास पैदा कर सके। इसके कारण युवाओं में गहरी निराशा है और वे वर्षों से रोजगार की प्रतीक्षा में बैठे हुए हैं। Jharkhand में ठंड से अभी राहत मिलने की संभावना नहीं है। राज्य में मौसम बदलाव जारी रह सकता है। फिलहाल सर्द हवा का रुख बना हुआ है, लेकिन अब यह कमजोर पड़ रही है। राज्य में एक दो दिनों के दौरान तापमान बढ़ने की संभावना है, लेकिन इसके बाद बर्फीली हवा का रुख Jharkhand की ओर हो सकता है। इससे पारा गिरेगा और ठंड बढ़ सकती है। मौसम में बदलाव का कारण तो लगातार पश्चिमी विक्षोभ। मौसम विभाग के अनुसार देश के पश्चिमोत्तर भाग के मौसम में फिर से बदलाव आने की संभावना है। बता दें, 8 फरवरी को देश के उत्तरी भागों में मौसम दस्तक देगा। इस दौरान मैदानी भागों पर बादल छाए रहेंगे। शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ रही बेटियां। Jharkhand में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए तमाम दावे किए जाते हैं। खास करके लड़कियों की शिक्षा को लेकर कई कदम उठाने की बात कही जाती है। Jharkhand में लड़कियों की शिक्षा के आंकड़े यह बताते हैं कि आप खुश हो सकते हैं, लेकिन संतुष्ट नहीं। बता दें, एक कॉमन नारा है, बच्चे पढ़ेंगे तभी तो आगे बढ़ेंगे। हर माँ बाप अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं। निजी स्कूल की भारी भरकम फीस वहन नहीं कर पाने वालों को सरकारी स्कूलों का सहारा मिलता है, लेकिन सबसे बड़ी चुनौती बच्चियों की पढ़ाई को लेकर है। बता दें, ऐसी सोच को बदलने के लिए कई जागरूकता अभियान भी चलाए गए हैं। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे स्कूल में आए, इसके लिए मिड डे मील की व्यवस्था भी है। वहीं मुफ्त पुस्तक के अलावा ड्रेस दिया जाता है। लड़कियों के लिए तो साइकिल देने का भी व्यवस्था है। cm Hemant ने मंत्री गिरिराज सिंह से की मुलाकात। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सोमवार को नई दिल्ली में केंद्रीय मंत्री ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह से मुलाकात की। पीएम ने केंद्र सरकार से प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण अंतर्गत आवास प्लस में निबंधित आठ लाख सैंतीस हज़ार दो सौ बाईस परिवारों को आवास उपलब्ध कराने का आग्रह किया।
मुख्यमंत्री ने कहा है कि निबंधित सभी लाभुक गरीब हैं और उन्हें आवास उपलब्ध कराना बेहद जरूरी है। मुख्यमंत्री ने केंद्रीय मंत्री से इस मामले में जल्द निर्णय लेकर गरीबों के लिए आवास स्वीकृति करने का अनुरोध किया है। बता दें, मुख्यमंत्री ने पंद्रहवें वित्त आयोग के तहत Jharkhand की बकाया राशि निर्गत कराने का भी आग्रह किया। इसके अलावा केंद्रीय बजट 2023-24 में मनरेगा के तहत राशि में की गई कटौती पर भी चर्चा की गई। Jharkhand के किसानों के खाते में अब आएगी पीएम किसान की तेरहवीं किस्त। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभुकों के खाते में बहुत जल्द तेरहवीं किस्त आ सकती है। मीडिया रिपोर्ट में बताया गया है कि फरवरी के महीने में ही पंजीकृत किसानों के खाते में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दो हज़ार रुपये की किस्त ट्रांसफर कर सकते हैं। Jharkhand के किसानों के खाते में भी उसी दिन पैसे आ जाएंगे। Jharkhand में इकतीस लाख एक हज़ार छः सौ चार किसान पीएम किसान योजना के तहत पंजीकृत हैं। इसमें से सत्रह लाख बत्तीस हज़ार छः सौ संतानवे किसानों के खाते में पिछली बार फंड ट्रांसफर किए गए थे। Jharkhand को मिलेगी तीन वंदे भारत एक्सप्रेस की सौगात। Jharkhand को तीन वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की सौगात मिल सकती है। ये ट्रेनें राजधानी Ranchi से पटना और हावड़ा रूट पर चलेंगी। रेलवे ने 400 किलोमीटर से अधिक लंबे रूट पर sleeper Vande Bharat express train चलाने का फैसला किया है। इसके लिए कई रूटों का सर्वे कराया गया। इसमें Ranchi हावड़ा और Ranchi पटना रूट शामिल हैं। बताया जा रहा है कि स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त 2023 तक Ranchi से पटना और Ranchi से हावड़ा जाने वाले रेल यात्री वंदे भारत एक्सप्रेस में यात्रा का आनंद ले सकते हैं। झामुमो सांसद महुआ मांझी ने नरेंद्र मोदी सरकार पर बोला हमला। Jharkhand की नेता महुआ मांझी ने पीएम मोदी की सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने निवेशकों से धोखाधड़ी करने वाली कंपनी अदानी को बचाने का आरोप केंद्र सरकार पर लगाया है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा की राज्यसभा सदस्य महुआ मांझी ने सोमवार को संसद भवन परिसर में पत्रकारों से कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसका सामना क्यों नहीं करना चाहते। मैं बोरिसाइला की लेखिका डॉक्टर महुआ मांझी ने कहा है कि पूरा विपक्ष एकजुट हो चुका है, सभी मिलकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। हम जवाब चाहते हैं, आखिर सरकार अदानी को क्यों बचाना चाहती है। झामुमो की नेता ने आरोप लगाया है कि देश में सभी सरकारी कंपनियों का निजीकरण किया जा रहा है। हम इसका विरोध करते हैं और आगे भी करते रहेंगे। Jharkhand में फिर फंसेगी तीन हजार शिक्षकों की नियुक्ति। Jharkhand में 80 उत्कृष्ट और 325 आदर्श विद्यालयों में लगभग 3000 शिक्षकों की नियुक्ति होगी। इसे लेकर Jharkhand शिक्षा परियोजना सीप ने सभी जिलों को पत्र भेजा है। इसमें प्रावधान के अनुरूप सभी वर्गों के आरक्षण के लिए कॉलम बनाया गया है, पर आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के आरक्षण का उल्लेख नहीं है। ऐसे में यह शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया भी फंस सकती है। नियुक्ति के लिए जिलों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि नियुक्ति संविदा पर होगी, लेकिन विद्यालयों में स्वीकृत पद के विरुद्ध आवश्यकता के अनुरूप रिक्त पदों पर शिक्षकों का चयन होगा। शिक्षा परियोजना ने जिलों को शिक्षकों की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी करने के लिए फॉर्मेट भी भेजा है।
Jharkhand के पलास्थली से बंगाल के अंडाल तक फिर चलेगी ट्रेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने जामताड़ा अंतर्गत नाला के बंद पड़े पलास्थली रेल लाइन को फिर चालू करने के लिए रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को पत्र लिखा है। रेल मंत्री को भेजे पत्र में उन्होंने लिखा है कि नाला के ईसीएल के लीज भूमि पर अवैध उत्खनन होने के कारण जामताड़ा जिला के पलास्थली स्टेशन से पश्चिम बंगाल के अंडाल तक रेल सेवाओं का परिचालन 26 सितंबर 2002 से बंद है। इस रेल लाइन में 9 किलोमीटर भाग एवं दो रेल स्टेशन पलास्थली तथा लक्ष्मणपुर रोड Jharkhand में स्थित है। पत्र में उन्होंने यह भी जिक्र किया है कि पूर्व में इस रेल लाइन में दो ट्रेनों का परिचालन होता था, जिससे गरीबों एवं कमजोर वर्ग के लोगों को काफ़ी लाभान्वित होते थे। साथ ही छात्रों द्वारा भी उच्च शिक्षा के लिए पश्चिम बंगाल आवागमन के लिए उक्त ट्रेनों का उपयोग किया जाता था। ईटखोरी महोत्सव 19 फरवरी से। कोरोना काल के दो साल बाद एक बार फिर राजकीय ईटखोरी महोत्सव का आयोजन 19 फरवरी 2023 से शुरू हो रहा है। तीन दिवसीय इस महोत्सव की तारीख जैसे जैसे नज़दीक आते जा रही है, वैसे वैसे तैयारी जोर पकड़ रही है। इस महोत्सव के सांस्कृतिक कार्यक्रमों में कलाकारों का आना लगभग तय हो गया है। बॉलीवुड गायक शब्बीर कुमार जहां अपनी सुरों से लोगों को मंत्रमुग्ध करेंगे, वहीं गजल गायिका राधिका चोपड़ा अपने आवाज़ का जलवा बिखेरेंगी। इसके अलावा मृणालिनी अखौरी, मिथिली ठाकुर और इंडियन आइडियल फेम पूजा चटर्जी भी गीत प्रस्तुत करेंगी। आईएएस Pooja singhal की जमानत पर सुनवाई 10 फरवरी को। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपी निलंबित आईएएस Pooja singhal की जमानत पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस संजय किशन कौल और जस्टिस मनोज मिश्रा की खंडपीठ में सुनवाई के दौरान ईडी की ओर से दस्तावेज सत्यापन के लिए समय मांगा गया। ईडी की ओर से कहा गया है कि Pooja singhal की ओर से हस्तक्षेप याचिका में दाखिल किए गए कुछ दस्तावेजों को ईडी सत्यापित करना चाहती है, इसके लिए उन्हें समय दिया जाए। अदालत ने ईडी के आग्रह को स्वीकार करते हुए मामले में अगली सुनवाई 10 फरवरी को निर्धारित की है। विधायक इरफान अंसारी से ईडी ने की नौ घंटे तक पूछताछ। इरफान अंसारी सुबह करीब 11 बजे ईडी कार्यालय पहुँचे और रात 8 बजे तक ईडी के दफ्तर में रहे। ईडी की पूछताछ में उन्होंने स्पष्ट किया है कि उन्होंने कभी भी हेमंत सोरेन की सरकार गिराने की साजिश नहीं रची। उन्हें पार्टी के भीतर व पार्टी के बाहर बदनाम किया गया है। वे विधायकों की खरीद फरोख्त का हिस्सा कभी नहीं रहे। डॉक्टर इरफान अंसारी ने ईडी को बताया है कि वे अपने दो अन्य साथी विधायक राजेश कच्छप व नमन बिक्सल कगोड़ी के साथ बीते साल 30 जुलाई को कोलकाता में साड़ी खरीदने जा रहे थे। साड़ी क्षेत्र में महिलाओं के बीच बांटने के उद्देश्य से खरीदने गए थे, क्योंकि थोक में साड़ी सस्ती पड़ती है।
पुलिस से जुड़ेगी सूचना एवं प्रौद्योगिकी की जिम्मेदारी। आम जनता की शिकायत हो, पुलिस की तकनीकी सेवाएं हो या फिर सूचना प्रौद्योगिकी का कोई मामला हो, जांच से लेकर न्याय तक की रफ्तार बढ़ने की संभावना है। बता दें, Jharkhand पुलिस की संचार एवं तकनीकी सेवा विंग अब अधिक तकनीकी सुविधाओं से लैस होगी। इसकी जिम्मेदारी बढ़ने जा रही है। इसका नामांकन अब सूचना प्रौद्योगिकी, संचार एवं तकनीकी सेवाएं होगा। राज्य सरकार की सहमति के बाद पुलिस मुख्यालय ने इससे संबंधित ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। बहुत जल्द ही इससे संबंधित अधिसूचना जारी होगी। इस नए विंग के लिए Jharkhand पुलिस मुख्यालय ने राज्य सरकार से अनुशंसा की थी। इसमें बताया था कि Jharkhand पुलिस के अधीन वर्तमान में सूचना प्रौद्योगिकी से संबंधित कार्यक्षेत्र काफ़ी विस्तृत हो गया है। तेरह फरवरी से शुरू हो रही इंटर और हाई स्कूल की परीक्षाएं। बोर्ड की परीक्षाओं के लिए मात्र एक सप्ताह का समय बचा है। जैक बोर्ड, सीबीएसई, सीआईएसई की दसवीं बारहवीं की परीक्षाओं में छियासठ हज़ार विद्यार्थी शामिल होंगे। इसके लिए सभी बोर्ड व काउंसिल ने अपनी अपनी तैयारी कर ली है। सीआईएसई की ओर से बारहवीं की मुख्य परीक्षा तेरह फरवरी से और दसवीं की परीक्षा सत्ताईस फरवरी से आयोजित होगी। बता दें, सीबीएसई बोर्ड की बारहवीं की परीक्षा सोलह फरवरी से व दसवीं की परीक्षा सत्ताईस से शुरू हो रही है। वहीं जैक बोर्ड की मैट्रिक व इंटर की परीक्षा चौदह मार्च से पाँच अप्रैल तक होगी। पारा शिक्षक व टेट पास अभ्यर्थी आज निकालेंगे त्राहिमाम यात्रा। पारा शिक्षक गैर पारा जेटेट सफल अभ्यर्थी संघ के नेतृत्व में सात फरवरी को जेटेट सफल अभ्यर्थी सात फरवरी 2023 को राजधानी Ranchi में त्राहिमाम यात्रा पैदल मार्च निकालेंगे। राज्य के जेटेट सफल पारा शिक्षक और गैर पारा अभ्यर्थी पुराना विधानसभा के पास मैदान में एकजुट होकर हाथों में तिरंगा झंडा लेकर शांतिपूर्ण ढंग से जुलूस निकालेंगे। यह जुलूस बिरसा चौक, हिनू चौक और एजी मोड़ होते हुए शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के डोरंडा स्थित आवास पर पहुंचकर सीधी नियुक्ति की गुहार लगाएंगे। सोमवार को संघ के प्रदेश अध्यक्ष कुणाल दास और महासचिव मुरारी कुमार दास ने एक संयुक्त बयान जारी करते हुए कहा है कि वर्ष 2013 और 16 में आयोजित Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2012 के आलोक में ली गई थी, लेकिन विगत सात वर्षों में एक भी नियुक्ति प्रक्रिया में उन्हें शामिल होने का अवसर नहीं मिला। धन्यवाद।